पहले हम फाइल मैनेजर मैनेजर में चलते हैं। फाइल मैनेजर में चलने के बाद यहाँ पे आप देखते हो FileDash, इसे हम क्लिक करते हैं। FileDash में क्लिक करने के बाद आप देख रहे हो file free sharing via FileDash. अब हमें कुछ इमेजेस, वीडियो जो भी चाहते हो आप सीधे इसके ज़रिए भेज सकते हो दोस्तों। तो अभी हम सेंड करते हैं। ओके, अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मुझे अगर कोई भी इमेजेस भेजनी है तो जैसे अभी मैं ये एक स्क्रीनशॉट अभी भेजता हूँ इमेज का, जिसे मैं भेजने के लिए क्या करूँगा वो आप देखिए दोस्तों। बहुत ही ईजी है, आप आराम से यह प्रोसेस कर सकते हैं दोस्तों। मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देख रहे हो सेंड, मैं इसे सेंड करता हूँ। अब आप देख रहे हो इनेबल, तो पहले हमें इसे इनेबल करना होगा। और आप ये यहाँ पे तीन फंक्शंस देख रहे हैं कि किस तरह से विथ वन प्लस फ़ोन पे आप किस तीन तरीके से ट्रांसफ़र कर सकते हैं फाइल मोबाइल टू तो और लैपटॉप में, पीसी में, वो सारे तरीके से। हम जाएंगे third one connect to F D forty. आप देख रहे हो कनेक्ट टू fd40, हम इसको क्लिक करते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पे आप देख रहे हो ये चीज़ें, यहाँ से ये देखिए बार कोड स्कैन किया जाता है और यह आपके पीसी के साथ इनेबल्ड होगा यहाँ पे। तो पहले हम पहले इस प्रोसेस को समझ लेते हैं, ये कैसे करेंगे। सिलेक्ट मोर फाइल्स, ठीक है। अब हम यहाँ पे इसे क्लिक करते हैं। कोई एक चीज़ मुझे चाहिए, मैं ये इमेज लेता हूँ और यहाँ से इसे मैं सेंड करने की कोशिश करता हूँ। अब देखिए ये यह कनेक्ट है। अब हम अपने लैपटॉप पे आ जाते हैं और यहाँ पे इसे कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आने के बाद आप जब यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है आपको इंटरनेट का प्रोटोकॉल, और यहाँ पे जब ये वाईफाई आता है, यहाँ पे आता है आपको देखिए एफ डी इंटरनेट, यहाँ पे ये इससे हम क्लिक करेंगे जो यहाँ से ये इसके साथ इनेबल्ड हो जाता है। देखते हैं मोबाइल के साथ आपका लैपटॉप इनेबल्ड होता है fd40 के वाईफाई के कनेक्शन के साथ। ठीक है, इसे हम इनेबल्ड करेंगे। अब हम ब्राउज़र में जाते हैं। ब्राउज़र में यहाँ पे हम लिखेंगे वन डॉट प्लस। अगर आप देख रहे हैं वन डॉट प्लस, इसे हम क्लिक करेंगे दोस्तों। सीधी सी बात है, वन डॉट प्लस को क्लिक करते हैं और अब आप देखोगे दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं ब्राउज़र जो लिखा है वन डॉट प्लस में, तब यहाँ पे निचले वाले हिस्से में आप देख रहे हो इमेजेस जेपीजी पीएनजी वाले, तो ये इमेजेस यहाँ पे आके कैप्चर हो जाती हैं, ट्रांसफ़र हो जाती हैं आपके लैपटॉप पे। और यहाँ पे एक और तरीका है कि आप यहाँ से इसे यहाँ आप देख रहे हो, यहाँ से इसे डाउनलोड किया जाता है। देखिए दोस्तों, यहाँ से इसे डाउनलोड करके ये फाइल आप अपने मन मुताबिक जहाँ चाहे वहाँ पे इसे ले जा सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ये है तरीका। अभी आप अगर यहाँ देखोगे, यहाँ पे फाइल, ऑडियो, इमेजेस जो भी यहाँ पे categories दी हैं, वीडियो यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ और उसे ट्रांसफ़र करने की कोशिश करता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये है। अभी इस वीडियो को मैं जब ट्रांसफ़र करूँगा, यहाँ पे मैं इसे सेंड करता हूँ। ये बताए हुए हिसाब से थर्ड तीन फाइल हो गई, दो यहाँ पे है। ठीक है दोस्तों, अब हम यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ आने के बाद अब जब आप यहाँ देखोगे वन प्लस वन डॉट प्लस पे एक रिफ्रेश करते हैं। ठीक है, रिफ्रेश करते हैं तो अब आप यहाँ देखोगे दोस्तों नंबर दो पे एम पी फोर की जो ये है five sixty nine M B की ये फाइल ऑटोमेटिकली यहाँ पे through H F D forty, sorry F D forty जो वाईफाई का जो कनेक्शन oneplus 7 Pro का मिलता है यहाँ से वायरलेसली, वो यहाँ पे पेयर हो जाता है और उसके बेस पे हम यहाँ पे आसानी से फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं दोस्तों। देखा दोस्तों, ये भी एक तरीका है आपको इजीली फाइल, फाइल फोल्डर्स जो भी आपके इंपॉर्टेंट इमेजेस वीडियोस हैं वो आप इजीली इसमें कैप्चर कर सकते हैं through this F D forty connect, right दोस्तों। अब आप यहाँ देख सकते हैं एम पी फोर रेडी है और अब हम इसे सपोज डाउनलोड करते हैं यहाँ पे आके, ठीक है, और डाउनलोड करने के लिए कह देते हैं। यहाँ पे ये फाइल डाउनलोड हो जाती है और ये अवेलेबल है आपको मनचाहे जगह पर ले जाने के लिए। तो इस तरह से आप अपना आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं कोई भी चीज़ दोस्तों, बड़ी ही बेहतरीन तौर पे। और आइटम और सिलेक्ट मोर मेन्यूज़ हैं, ऑडियो हैं, वीडियो हैं, आर्चीव्स हैं, इंटरनल इंस्टॉल पैकेजेस हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं। ठीक है, अब हम एक पीडीएफ का डॉक्यूमेंट्स भी ट्रांसफ़र करने की कोशिश करते हैं। इसे हम यहाँ से सेंड करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम वापस अपने स्क्रीन में आते हैं, इसे हम रिफ्रेश करते हैं और अब देखोगे आप यहाँ पे फर्स्ट वन पीडीएफ आपके पास अवेलेबल हो जाती है दोस्तों। तो यह है तरीका, आपको इजीली File Sharing कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं through this function F D forty of wireless और वाईफाई के ज़रिए। ठीक है दोस्तों, इसे कहते हैं FileDash. It's available file manager OnePlus 7 Pro में, और आप इस तरीके से इसे आसानी से अपनी फाइल को कहीं भी इजीली ट्रांसफ़र कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कोई अच्छे से टॉपिक और अच्छे इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Thank you very much. और दोस्तों चलते चलते अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और मेरे हर एक नोटिफिकेशन को अपडेट्स आपके पास मिलते रहेंगे। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.